बहुत-बहुत सभ्बद है आप सभी का अपने पर्यागर में और आज की देखने वाले हैं जो भी आत्र बिये बिस भी कॉम हुआ हैं- व्रॉम हैं जाथ रखिए फिसे यार हें है अपका लेकिन सेक्ड समस्थर में डिए हुआ अप सब्स Claudia के सबचेक्ट के सब्सक्राइग सॉष्ट कि नाम से चुझाता है और इसमें आपके सब्सक्राइब एमसी क्यूं बनेंगे और इन एमसी क्यों को करने के लिए स्याधार तरीके से आपको 33 प्लस कोशन लाना अनुवार्य होता है अब पास हो जाते हैं यदि आपको 2022 में टॉपर बनना है तो आपको सबसे पहले 85% प्लस का टार्गेट रखना होगा तो टार्गेट रखने के लि मैंने link description box में दे रहा है हमारी website paperhacker.in उस पर जाईए और नीचे description box और थोड़ा सा नीचे जाईए देखे paperhacker.in पर आप टच करेंगे और website पर जाकर थोड़ी से नीचे जाएंगे Google पर पहुंच जाएंगे आप Google पर थोड़ी से नीचे जाएंगे बहां आपका class होगा जैसे कि बीए सेकंड सेमस्टर के स्टूटेंट तो बीए सेकंड सेकंड सेमस्टर बटन पर टच करेंगे आप जो चाहें वो notes PDF MCQ डालोड कर सकते हैं बड़े आसानी से तो कैसे करने के लिए सबसे बिल्ला करेंगे हैं आपको सिंपल तरीके से बता देता हूं आपको क्या होगा सिंपल तरीके से Google पर search करना होगा paperhacker.in जिसका लिंक मैंने description box में दे रखा है जैसे उस लिंक पर touch करें कुछ इस तरीके से हमारी website खुलेगी और थोड़े से नीचे जाने और बहीं कुछ अजीब तरीके से Google राई website तो कोई शू नहीं है वक्की मैं देखो और यदि आप सेकंड समस्टर में बीकॉम सेकंड समस्टर पर बटन करना और बीए सेकंड समस्टर वाले बटन पर टच करना जैसे आप इस बटन पर टच करेंगे तो कुस एड्ट साइड करने के बाद में आपको देखेंगे कि बीए सेकंड समस्टर के नोट्स डालूट करने के लिए साइट में बटन आ रहा है तो यहां से आपके मिलेंगे mgcq यहां से मिलेंगे mgcq यहां लेखा है बहुरगट्पि परिसनःवल 2 जीवरफि के में जैई आप यहां से आपको यहां से अपने डालूरा करने रहा है यह हमारा अपWowudट्य हैं आठ मा पार्टे शंक्त है हमने साथ कर रखे हैं लिंक मैंने playlist का भी description box में दे रखा है ताकि आपको कोई दिक्कत ना है इधर उदर ढूंडने की जुरूरत ना पड़े उस पर आप link पर touch करना सारी वीडियो आपके सामने देंगी बस वीडियो देखकर भी आप पास हो जाओगे आप देखके चले जाते हो तो भी आपका काम बन जाएगा देखिए आम मैं आपको बताने वाला हूं देखिए यहां के सामने जो unit number 4 है unit number 3 तक मैंने करा दिया है साथ unit unit number 4 को हम 8 पार्ट में खतम कर देंगे लगबग में इस वीडियो में 57 कोशन होंगे खतम अब क्या करना होगा देखो यहां से तो महत्पूर कोशन बनेंगे वह बनेगा मानसिक स्वास्ते कोशन यहां से बनने वाले हैं देखो अब दिहान से देख लेना है मेरी बात को और स इस तरीके से कोशन आपकी यहां से देखने को मिलते हैं लेकिन मैं आपको सिंपल तरी कोशन पर चाजते हैं और चार आपके सामने होंगे एक कोशन का अंसर मुझे देने की जरूर आप कोशिच जरूर करना है आप सभी को एक बार कोशिच जरूर करिए यहां बोला गया है स्वास्थ को कौन सा तत्व प्रभावित करता है देखिए हमारा स्वास्थ है हम healthy है यह health है हमारी health को कौन सा तत्व है जो प्रभावित करेगा बताईए बाता वरण प्रभावित करेगा जैबिक कारक यह फिर समाजिक कारक उप्रुक्ट सभी आप सभी लोग एक बार सभी लोग एक बार इसका अंसर देंगे उप्रोक्ट सभी जिलकुल सही है देखो बातावर्ण प्रवाइद करेगा यदि दूशित है मली बहुत ज्यादा प्रदूशन है तो हमारा क्या होगा बॉड़ी क्या होगी ग्रूथ नहीं कर पाएगी और क् क्या करने वाले और यहां रसानिक कारक के बारे में देख लेजिए एक स्वस्त बेक्ति को सोना चाहिए कितने घंटा सोना चाहिए मालीजे आप स्वस्थ बेखती हैं, आपको कतने गंटा सोना चाहिए, मैंने आपसे कहा, कितने गंटा सोना चाहिए, 6-7 गंटा सोना चाहिए, ज्जादा गंटे सोने की जरत नहीं है, 6-7 गंटे याद रखें, एक बार कोशिश जरू करिए अंसरोक लगाने की नेक्स कोशन है कि प्रत्थम धन स्वास्ता क्या है जो स्वास्त होता है प्रत्थम धन स्वास्त है ये कतन किसका है आपसे पूछेगा कि माली जी एक कतन दिया था कि प्रत्थम धन जो है मांसिक रूप से स्वस्त बेक्ति का लक्षण क्या होता है तो आपको option number आएगा D उपरोग सभी देखो सीगर उपरोग सभी की आत्म विश्बास होगा तो मांसिक रूप से वो स्वस्त होगा आत्म विश्बास उसमें अपने आप पर बहुछ ज़्यादा विश्बास होगा साथी साथ क्या है समयोजन की योगता होगी मांसिक रूप से स्वस्त बेक्ति की पहचान होती है नेक्स कोशन बोला कि उत्तम स्वास्त के लिए आबश्यक कौन सा है यदि उत्तम स्वास्त चाहिए आपको, तो क्या आवश्यक है, आप गोगे उचित पोशन लेना चाहिए, बिल्कुल सही है, साथी साथ नेमित बयाम करना चाहिए, मतलब की डेली, नेमित का मतलब होता है, डेली बयाम करो, साथी साथ उचित रहन सहन हो चाहिए, खाना पीना सही होना चाहिए, ये सबी लोग उप्रोक्त D को लॉग कर दें, चलो, एक कोशन हो रहा है आपके सामने, इस कोशन का अंसर बताइए, फटा फट आंसर आपके सामने है, चार आप्शन, एक का अंसर जरूर बताना है, या अगर अच्छे मानसिक स्वास्त के लिए ब्यक्ति के पास होना चाहिए, अच्छे मानसिक स्वास्त के लिए क्या चीज होना चाहिए ब्यक्ति के पास, बताइए, या अगर अच्छा सारिक स्वास्त होना चाहिए, अच्छे समाजिक सम्मन्द होना चाहिए, या फिर आत्म विस्वास होना चाहिए, या फिर उप्रुक्त सभी, सब्सक्राइब एक स्वास्त बांसिक यहां करा मस्तिक्स ब्यक्ति की क्या विश्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष्ष् साथी साथ कल्यान की भावना होगी और इस पूर्थी उसके अंदर भड़ी होगी उप्रक सभी को लॉग करतेंगे नेक्स कोशन है सकारात्मक स्वास्त क्या होता है बताईए आप कोगे स्वास्त समाजिक द्रश्टी कोड है संभेगात्मक संतूलन के लिए हो सारिक स्वास्त के लिए है बिल्कुल सही option number D को लॉग करेंगे स्वास्त सरीर में ही स्वास्त मस्तक्स का बास होता है किस ने कहा था कोशन द्वारा काई ने कहा था चलो, एक कोशन है, बहुत महत्पूर कोशन है, और प्रूचा गया कि WADA, सम्मन्दित किस से होता है, बताईए, बिल्कुल ठीक है, जिसने भी option number दिया, ए डोपिंग परिक्षड से होता है, ठीक है, डोपिंग परिक्षड से होता है, नेक्स्ट कोशन है, इस्टोराइट का उ बढ़िया, बहुत ही बढ़िया, सभी का अंसर आ चुका है, वो होता है, डोपिंग में, डोपिंग में स्टोराइट का यूज किया जाता है, नेक्स कोशन है कि डोपिंग परिक्षड क्या है, बताओ, है क्या ये डोपिंग परिक्षड से किया जाता है, बहीं बोला गया ह जो doping परिक्षड होता है, doping test कह सकते हैं, ये मूत्र का परिक्षड होता है, मूत्र के द्वारा किया जाता है, विल्कुल सही, next question है, देखो, narcotics क्या है, narcotics की जब बात की जाती है, तो ये नसीला पदार्थ होता है, narcotics या क्या होता है, तो अब सभी कहेंगे, कि ये नसीला पदार्थ हो, सभी जानते हैं रहे कि नार्कोटिक्स बहुत एक नसीला पदार्थ होता है, जो लोग ज़्यादा नशा करते हैं, वो चीज़ का इस्तमाल करते हैं, भही है, narcotics का परिवहाब किस पर पड़ता है, तो बेटा ये मस्तक्स पर पड़ता है, ये सीधे मस्तक्स पर पर वहाब डालता है, ये नार्कोटिक्स से होता है, वो सीधे मस्तक्स पर पर वहाब डालता है, ठीक है, नेक्स्ट कोशन है कि अलकोहल का रसायनिक नाम क्या है, एक बार सभी लोग बताएंगे, रसाइनिक नाव एथे लौँ एथे नॉल बिल्कुल ठीक है एथे नॉल ऑप्शन अमज इसने भी दिया है सी बिल्कुल राइट है सराब से सरीर के किस अंग पर फिरवाब पड़ता है यदि आप सराब पीते हैं तो कौन सा चीज आपकी सबसे ज़्यादा प्रवाइद होगी सबसे ज़्यादा आपका जो होता है वो होता है लीवर जी हाँ बिल्कुल जिसने भी यहाँ बात किये लीवर भी होता है हिरदे भी होता है और तंतर का तंतर भी सराब पीने से क्या हो दिये प्रवावित होती है फेक्टेट पहुचता है उस पर नेक्स कोशन है तमाकू में कौन सा तत्व पाया जाता है बताइए यह फिर सिगरेट जो पीते हैं आप उसमें क्या पाया जाता है निकोटीन जी हाँ बहुत ही बढ़िया यह तो सभी लोग जानते हुए निकोटीन पाया जाता तमाकू में जो थोड़ा सा नसल आपको प्रविधान करता है नेक्स कोशन है शिगरेट में कितने प्रतिसे निकोटीन होता है एक आप शिगरेट लेते हैं आपके सामने आचुका है वही एक कोशन है कि सराब के सेवन का सरप्र्थम जो प्रवाहॱ्थ में कह सकते है कि सरवधिक प्रवाहभ जो पढ़ता है या सरवधिक प्रभेण जो اफ्ट सबसे ज्यादा सराब पीने पर देखने को मिल आ है वो कौन से अंग पर मिला है यहां, एक बार बताएंगे वो है याकृत नलिका पर या आपसे पूछा गया आमासे पर या फिर लीबर पर ये उप्रुक्त सभी पर बताइए तो जिसने भी यहाँ option दिया है बिल्कुल ठीक याकृत बिल्कुल परमसत्ता अंसरोगा याकृत पर सबसे ज़्यादा effect देखने को मिलता है नेक्स कोशन यहाँ बूला गया है अतदिक मात्रा में शराब का सेवन करने से ब्यक्ती पर क्या परभाब पड़ेगा यदि आप सबसे ज़्यादा सराब को पिएंगे तो आपको क्या परभाब देखने को मिल सकता है मुझे एक बार comment section में सबी लोग बताएंगे मुझे एक बार सबी लोग comment section में मुझे एक बार बताएंगे क्या परभाब पड़ सकता है कि बताते रहिए फटाफट बताते रहिये white बटाते रही वह option बहुत बढ़ आठीप नपर दी पर कि डौरे आते हैं ठीक है और सातीचाद कहुत आप अभी कभी सच नहीं बोलता वो परिवार को धोका देता है यदि आप ज्यादा आप उकर चुट होगे और साथी साथ भूख कम हो जाती है यदि आधिक दारु पीते हैं तो ति कोशन हां बोला गया है इंडि जाती है और प्रेठी से सीधे हमारा क्या होता है जैसे यह चूशते हैं वो फेंपड़े में जाता है फिर हमारी ब्लेड में सीधे मिल जाता है तो यह क्या चीज होती है यह बटा फेंपड़े को सबसे ज़्यादा इफेक्ट पहुंचाता है तो इस बात को आपको याद रख रहे हैं वहीं है कि धूमरपान से सरीर के किस तंतर पर सब सबसे अधिक प्रभाब पड़ता है सराब से सरीर के किस तंतर पर सबसे ज़्यादा इफेक्ट देखने को मिलता है तो आप कोगे तंतर का तंतर पर सबसे ज़्यादा तंतर का तंतर पर इफेक्ट देखने को मिलता है बहीं एक नया कोशन है यदि ब्यक्ति के मुख से किया है चेया उशने सराब का शेवन किया है कि सरीर और मश्टिक के पूर्वे करने को कहते है है क्या सरीर और मस्टैक्स तकार करेगा तो उसको क्या कहें गे उसे कहा जाता है है सकारात्मक स्वास्त वुला सब्सक्राइब सब्सक्राइब स्वाष्ट की गोशना की थी सब के लिए क्या होगा स्वाष्ट होना चाहिए स्वाष्ट क्या है? सभी का स्वाष्ट इसलिए गोशना की गई थी तो उसमें कभ ही की गई थी तो आपको कि उन्निस 1979 में की गई थी option सी को log करींगे next question आपके सामने है यहां बोला गया है साधान सब्द में यह कहा जाता है कि मानसिक स्वास्त ब्यक्ति के संपूर ब्यक्तित्व की सविस्ट किया है यह परिभासा किस की है यहां जो कोशन सिंपल तरीके से बोला गया है कि एक साधान सब्द में बोला गया था यह कहा जा सकता है कि मानसिक स्वास्त ब्यक्ति के संपूर ब्यक्तित्व की समस्ति की क्रिया है यह परिभासा किस ने दी थी आप उस राइटर का आपको नाम बताना होगा ठीक है उस तो वो है head filth, head filth है option number a को log करेंगे, next question है, बालको को मानसिक, ठीक है, मानसिक, जो कह सकते हैं, कुंठा है, से बचाने में शायक क्या होता है, कुझठा का लिए तरीघंट कि ऊबूता पूलती है को तरिका अप्से बचाएख कि बाल लग्म से उठाने के लिए लिए ट्रीग के लिए प्लजट करें इंस सभी से क्या है उसे कुझट से बचाए जा सकता है स्वास्त को प्रभावित करने वाले तत्व कौन-कौन से हैं तो मांसिक जो स्वास्त है कौन-कौन से प्रभावित कर सकते हैं उसको प्रभावित कौन-कौन से तत्व महुंचा सकते हैं तो कह सकते हैं आदत महुंचा सकती है विवहार समाजिक स्वास्त कौन सा होगा एक बार इंसान को क्या कर देता है प्रवावित पहुंचा सकता है एक स्वास्त को पर आथा सकते हैं कि मांसिक उठा व्यक्ति में उत्पन करती है क्यानि mily उत्पन करती है ठीक है जो जो मांसिक कुंट व्यक्ति है उसमें उत्पन क्या कर सकता है तनाव उत्पन होता है मांसिक स्वास्त बिग्यान का उद्देश क्या होता है मांसिक स्वास्त बिग्यान होता है उसका जो बिग्यान का मुख उद्देश होता है क्या होता है मानसिक रोगों का उपचार करना नेक्स сп Morm twee Люб बताये ये कथन किसका है पोला गया है दिहांसे देखिएगा मानसिक सौस्त बिज्ञान का संब्मन्द मांसिक स्वास्त को बनाए रखने और मांसिक आस्वास्त को या आसंतुल्ट को रोकने से है तिए यह यह किसका है यह बाट किस ने कही थी तो heath here krama रही अपैर एक नेक्स विल्ट भुला गया καे इस को न देखिएगा पहला कोशन हमने लगा प्रसंता की अवस्था इसका तातवर ना तो रोगों के अभाब ही है और ना ही अच्छे मानसिक स्वास्त के लिए कौन सा दोस्त दूर करने का या करने की आवसकता होती है तो अच्छे मानसिक स्वास्त के लिए कौन सा यदि आप दोस्त दूर कर देंगे तो आप स्वास्त हो जाएंगे एक अच्छे मानसिक स्वास्त वाले बेक्ति हो जाएंगे तो आपको क्या दूर करने की अधिक आवसक रूप से जो स्वस्ट व्यक्ति का लक्षण क्या होता है तो मान्सिक रूप से बताउं आपको देखने को मिलते हैं अभांक्त सभी जैसे की आपको संभीक्रात्मक रॉप से इस्तरा रहना चाहिए चिंता रहित होना चाहिए मतल tentang नहीं करनी है अब पूर्ण रूप से क्या हो समोईजित होनी चाहिए ठीक है नेक्स्ट कोशन आपसे बूला गया है कि जो मनो बिशलेशन मनो बिशलेशन जो चिकिस्सा को विक्सित किया गया था तो किसके द्वारा विक्सित किया गया था तो किसके द्वारा विक्सित किया गया था तो किसके द्वारा विक्सित किया गया था वो आपको बताना है जैसे की बात की जाए जो सिंगमड फ्राइड द्वारा इसको विक पात्मिक्रूप से स्वास्त है 170 ईए पुर उर्प से स्वास्त कहलाता है नेक्स कोशन आपके सामने है मानसिक्सोस्त का संबंद किसे होता है सब्सक्राइब कि नहीं से ब्ल Medicare के सम्मंद होता है नेक्स कोशन है कि स्वास्त संहगरण होता है उसका प्लकुल आप जिसे को हो जाएगा नेक्स कोश्यन की जलते हैं नेक्स कोश्यन है 41 स्वास्त का सभी माने जाएंगे जैसे की बात की जां मांसिक स्वास्त और गतो है कि उप्शारतमक्त मनों भिख्ञान का संबंद किस से होता है उप्षरात्मक जो मनोविज्ञान होता है उसका संबंद किस चीज से होता है तो आपको इतनाप से होता है और संभिगात्मक समस्याओं से होता है आसमाने विवहार से होता है उपर सपने में डी को लॉप करेंगे नेक्स्ट कोशन यहां बूला गया है क समाजिक रूप से स्वस्त ब्यक्ति होता है समाजिक रूप से स्वस्त ब्यक्ति होता है तरह तालस मों कोशन का अज सतेंगे तालिज में कोशन का अंसर क्या रहने वाला उप्रोग सभी हो जाएगा ठीक है उप्रोग तो सभी जैसे कहते हैं संतोश होनी चाहिए ठीक है मांसेख स्वास्त के लिए क्या आवश्यक है मांसेख स्वास्त के लिए जो आवश्यक होता है वह होता है बिटा सांती पूर्बग बाताबण में रहना और संतुल आहार करना और साती जा उचित निंद्रा लेना मतलब कि 7-8 घंटे की नीद्र लेना यह स्वास्त के लिए बहुत जादा अवश्यक होता है जो आप सभी कोई यह डबलू एचु का उद्देश है नेक्स्ट कोशन है मनोबैग्यनिक जो बैनोबैग्यनिक कारक होते हैं उनके द्वारा होने बाली बीमारी कौन-कौन से होती है और आपको बताना है और साथी साथ आपसे बोला गया है कि निमने कित में से कौन सा मनोबै जिसे कहते हैं हाइपर् तेंशिंट होता है वहमारे एक सकते हैं बीमारी है इसको बोला जाता है है नेक्स कोशिंग है कि यून सिस्क्षा आवश्यक होनी चाहिए तो यून्स कली ए लिए اवैस्यक क्यों होणी चाहिए लड़कों के लिए ऊप्रूगakes Trump एदोनों के लिए यह थोलेगा कि पीड़कों के लिए है किसके लिए अविश्च्य होना चाहिए आफ को लड़की के लिए लड़कों के लिए सिख्षा भावश्यख है तो नेक्स को शनलात अप मंस्तक से लिटेट होता तो बहरी और अंतरिक अंगों से होता है तरक सक्ति सोचने की सक्ति से होता है यह फिर विभार एक अच्छा विभार से होता है यह संभेगात्मक पूर्था से होता है पताइए कोशन काई से होए तरक सक्ति aip कोमेट सक्ति और सोचने की सक्ति से आपके सामने मांसिक रूप से स्वास्त ब्यक्ति कैसे अंठी लेता है उसके वारे में थो आपको बोला गया एक thi बिस्व स्वास अंगलता जिसे डेव एस इस्टापना कब होई थी तो डेवल डेवल एस इस थापना जो हुई थीद्षयल वो स्थास अप्रечат द्यों सो चालिस में हुई थी चालिस में नहीं थी पिर्टाभ स्थापना जिस 15 कोशन है भूला गया है कि विस्ब स्वास्त दिवस कब मनाया जाताएं पिस्ब स्वास्ती दिवस्त कब मनाया जाता एक कितना साथ को मनाया जाते कि आूंप मेnant अपरेल को मित को उपस्तेत करता है तो तो ले TOPendo बताना है है तो तमाकू में उपस्थतत निकोटीन होता है ऑग किस संस्थान को उत्तेजित करता है तो आप को एक संस्थान होती है उसको क्या करता है यह उत्तेजित करता है OPTION B को고 करेंगे Next question यहाँ बूला गया है निकोटीन पाये जाता है तो निकोटीन तमाकू में पाये जाता है सभी को बताऊ को option number 20 Next question है जो मादक द्रिब होता है या कौँशा खत्रा रहता है तो जो मादक जो द्रब होता है जो लिक्वल्फ होता है स्वास्त का खत्रा रहता है एक खिलाडियों में अब क्या कारण होता है जो खिराड़ी होते हूं उसमें अपशाद का कारण क्या होता है तो बो होता है अपशाद का निर्भर करता है तो बेटा यह बालक का बहुँता है निर्भर करता है यह परिवार पर निर्भर करता है बिद्ध्यालय पर या फिर समुधाय पर उप्रयोक्त सभी को लॉग करेंगे तो आज के पारट नंबर अब तक पार्ट साथ मनलब कि पहले डाल रखे थे और ये वीडियो हमारी आठ मी पार्ट है तो भाग नंबर आठ था पूरा कंप्लीड हो चुका है पूरी बुक आपकी जो थी ठीक है जिसे कहता है पूरा मैंने करा दिया कोई शुनी आठ पार्टों में डिवाइड कर दिया तो चल को सब्सक्राइब करना ना बोले धन्यवाद